नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे थायराइड की समस्या अगर किसी मरीज को होती है या फिर किसी मरीज को थायराइड की शुरुआत हो रही है तो क्या ऐसी सिचुएशन में उस मरीज को गले में अटका हुआ महसूस होना हो सकता है या नहीं हो सकता। इसमें दो कंडीशंस है। अगर किसी मरीज को थायराइड ऑलरेडी है तो उस मरीज को कौन सा थायराइड है, हाइपोथायरॉयडिज्म है या फिर hyperthyroidism है, तो ये सिचुएशन है। दूसरा, अगर किसी मरीज को उस थायराइड ग्रंथि का एनलार्जमेंट हो जाता है तो उसकी वजह से भी दूसरी कंडीशन होती है। जैसे कि किसी मरीज को केवल hyperthyroidism है। अब hyperthyroidism होता क्या है कि मरीज के जो दो हार्मोन लेवल होते हैं टी थ्री और टी फोर, इनका लेवल बढ़ जाता है और यहाँ पर टी एस एच जो होता है वो नॉट डिटेक्टेबल होता है। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, केवल मरीज के हार्मोन्स लेवल बढ़ रहे हैं, उसकी ग्रंथि का साइज नहीं बढ़ा है। तो जब मरीज को टी थ्री का लेवल बढ़ता है या टी फोर का लेवल बढ़ता है, इस कंडीशन को हम कहते हैं hyperthyroidism, यानी कि मरीज के जो हार्मोन्स लेवल है वो बढ़ रहे हैं। अब इसके सिम्टम्स क्या होते हैं या इसके लक्षण क्या होते हैं? जैसे हाथ पैरों में जो उसकी गद्दियां हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म रहना, उसको हर समय हर टाइम पर उसकी हल्की हल्की गर्म रहना या फिर उनसे थोड़ा बहुत पसीना आना। Loss of libido, loss of libido हो सकता है। इसके अलावा उस मरीज़ के बाल झड़ सकते हैं, एलोपेशिया हो सकता है मरीज़ को। इसके अलावा उस मरीज़ का वज़न कम हो सकता है, लेकिन याद रहे वज़न मरीज़ का कम हो रहा है लेकिन उसकी भूख बढ़ रही है। तो hyperthyroidism में ये चीज़ हमें ध्यान रखना होगा, उस मरीज़ की भूख बढ़ती जाती है लेकिन उसका वज़न कम होता चला जाता है, उसको वेट लॉस होता है। इसके अलावा हीट इंटॉलरेंस रहता है कि जरा सी भी गर्मी में अगर पेशेंट जाता है, अगर मरीज़ किसी कमरे में बैठा है और उसको हल्की फुल्की वहाँ पर गर्मी लग रही है तो वो सहन नहीं कर पाएगा, उस मरीज़ को बहुत जल्दी तकलीफ़ होने लगेगी, बहुत जल्दी घबराहट, बेचैनी जैसी समस्या आने लगेगी, उस मरीज़ को सफोकेशन जैसा लगने लगेगा, पेशेंट बाहर की तरफ दौड़ेगा या फिर पेशेंट जो है फैन, कूलर, एसी को ज़रूर चलवाएगा। तो ये इसके लक्षण होते हैं जो मेन लक्षण होते हैं। इसके अलावा अगर फेफड़ों से संबंधित कुछ लक्षण, जैसे किसी मरीज को अस्थमा, ब्रोंकियल अस्थमा हो सकता है, और ऐस, कई ऐसे मरीज होते हैं जिनको जीआईटी से रिलेटेड सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि बार-बार उनको दस्त जैसा जाना या उनको महसूस होना कि मुझे, अ, स्टूल पास आउट करने जाना है या स्टूल आ रहा है, ऐसी सिचुएशंस, ऐसे सिम्टम्स भी देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अगर किसी मरीज को थायरोडाइटिस हो जाए या फिर थायरोटॉक्सिकोसिस हो जाए तो ऐसी कंडीशन में मरीज का जो ग्लैंड होता है, जो ग्रंथि होता है, उसका साइज बढ़ जाता है। जब इसका साइज बढ़ेगा तो ट्रैकिया पर दबाव आ सकता है और इसका दबाव जो है ईसोफेगस पर भी आ सकता है, यानी कि खाने की नली पे। तो खाने की नली को हम ईसोफेगस कहते हैं और ट्रेकिया को हम श्वास नली या विंड पाइप कहते हैं। जहाँ से हम सांस लेते हैं वो ट्रेकिया के द्वारा, ट्रेकिया से होते हुए हमारे फेफड़ों में चला जाता है और फेफड़े इसे फिल्टर करके या फिर हवा में ऑक्सीजन मिला के ये हमारे शरीर के विभिन्न भागों में, विभिन्न अंगों में भेज देता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा हवा का आना जाना रहता है। लेकिन जब हम खाना खाते हैं तो ये हमारी खाने की नली यानी ईसोफेगस से होते हुए चला जाता है। जब ये ईसोफेगस से जाता है और अगर इसके ईसोफेगस के चारों तरफ या ईसोफेगस में कोई बीमारी होती है तो हमें महसूस होने लगती है। जैसे अगर छाले हो जाते हैं तो हमें खाना खाते समय या खाना खाने के बाद मिर्ची ज़्यादा लगती है, जलन बहुत ज़्यादा पड़ती है। इसके अलावा ऐसे सिम्टम्स जैसे आ, किसी मरीज़ को गले में अटका हुआ लगना, तो ऐसा कई बार होता है, ग्लोबस हिस्टेरिकस की वजह से होता है। कई बार इसमें मरीज़ को मेंटलिटी ऐसी बन जाती है कि पेशेंट दो तीन दिन ठीक होता है, तीन चार दिन बाद फिर वैसा का वैसा हो जाता है, यानी कि उसको गले में कुछ अटका हुआ महसूस होने लगता है। कई बार कैंसरस जैसे सिम्टम्स होते हैं, अगर किसी मरीज़ को कैंसर्स बन रहा होता है तब भी ऐसी सिचुएशंस आ सकती है। अगर किसी मरीज़ को ट्यूमर बन रहा है तब भी ऐसी दिक्कत आ सकती है। लेकिन अगर किसी मरीज़ को थायराइड की समस्या हो और उसका जो ग्रंथि का साइज़ है वो बढ़ जाए, जैसे आप इस इमेज में देखेंगे तो इस इमेज में क्या है, ग्रंथि का साइज बढ़ रहा है, तो ये ईसोफेगस पर भी प्रेशर कर सकता है। तो इस प्रकार से अगर ऐसे सिम्टम्स किसी मरीज को हैं, अगर ऐसी समस्या किसी मरीज को है, तो मरीज को गले में कुछ अटका हुआ लगना या अटका हुआ महसूस हो सकता है, लेकिन उस मरीज को hyperthyroidism या फिर थायराइड की समस्या हो सकती है या होगी। तो ऐसे लक्षण अगर किसी मरीज को मिलते हैं, अगर इस प्रकार के लक्षण हैं तो एक बार थायराइड टेस्ट ज़रूर कराएं, टीएफटी जिसे हम बोलते हैं, थायराइड फंक्शन टेस्ट ज़रूर कराएं और पता लगाएं कि आपका कौन सा लेवल बढ़ा हुआ है या फिर ये जो हार्मोन्स लेवल हैं टी थ्री टी फोर वगैरह ये कम है या टी एस एच कितना है। तो इस प्रकार से आप थायराइड के बारे में समझ सकते हैं। सो आज के इस छोटे से वीडियो में हमने समझा थायराइड की वजह से गले में कुछ अटका हुआ महसूस हो सकता है या नहीं। ध्यान रहे, अगर किसी मरीज की ग्रंथि का साइज बढ़ रहा है, उसका साइज ज़्यादा होता जा रहा है, वो एनलार्ज होती जा रही है, ऐसी सिचुएशन में उस मरीज को गले में अटका हुआ लग सकता है, महसूस हो सकता है। आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ये वीडियो आपको कैसा लगा। हम फिर मिलते हैं इसी तरह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना प्यार एंड सपोर्ट करते रहिए। नमस्कार, जय हिंद।